पीसीएस परीक्षाओं से जुड़ी हर ज़रूरी जानकारी के लिए हमने शुरू किया है एक नया कार्यक्रम साइंस दिस वीक। ये कार्यक्रम हर रविवार दोपहर 12 बजे Drishti PCS चैनल पर प्रसारित होता है।
Drishti PCS के यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं हूं गीतांजलि। आज हम पिछले एक हफ्ते की उन खास खबरों और घटनाक्रम पर चर्चा करेंगे जिनसे उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की परीक्षाओं में सवाल पूछे जाने या बनाए जाने की संभावना होगी। तो आइए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। आज का हमारा सेशन है यूपीपीएससी करंट अपडेट्स, यानी जो भी प्रश्न होंगे, जो भी तथ्य होंगे या जिन पर हम चर्चा करेंगे तो यूपी से संबंधित होंगे। पिछले एक हफ्ते की उन खबरों पर ही हम चर्चा करेंगे। तो आज के सेशन का पहला सवाल है, हाल ही में राज्य सरकार प्रदेश में कितनी नई नगर पंचायतों का गठन करेगी? सवाल पूछा गया है, नई नगर पंचायतों का गठन किया जाना है, तो कितनी नगर पंचायतों का गठन करेगी? ऑप्शन है पंद्रह, अठारह, बीस या पच्चीस। इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी, यानी अठारह। यानी यूपी सरकार या यूपी गवर्नमेंट अभी पूरे स्टेट में, पूरे राज्य में नई अठारह नगर पंचायतों का गठन करने वाली है। इसके अलावा इन नगर पंचायतों के गठन के साथ ही वह लगभग बीस ऐसे नगर निकाय हैं जिनका सीमा विस्तार करने जा रही है। उन बीस नगर नि-, नगर निकायों की बात करें तो इसमें अठारह नगर पंचायत शामिल हैं और इसमें दो नगर पालिका शामिल हैं जिनका वो सीमा विस्तार करने जा रही है। तो अभी वर्तमान में यदि उत्तर प्रदेश की बात करें कि कितने नगर निकाय वहां पर हैं, तो सात सौ चौंतीस नगर निकाय अभी उत्तर प्रदेश में हैं। इसके बाद इन अठारह नगर निकायों के जब गठन हो जाएगा नए नगर निकायों का, तो इनकी इसकी संख्या बढ़कर सात सौ बावन हो जाएगी। यदि हम देखें कि इन सात सौ चौंतीस नगर निकायों में कितने जो नगर निकाय हैं वह नगर पालिका हैं, कितने नगर पंचायत हैं और कितने वहां पर नगर निगम हैं, तो सात सौ चौंतीस में सत्रह वहां पर नगर निगम है, पांच सौ सत्रह नगर पंचायत हैं और लगभग दो सौ यहाँ पर नगर पालिका है। यह पूरा उत्तर प्रदेश के जो नगर निकाय हैं उनका गठन है। टोटल कितने हैं अभी वर्तमान में? सात सौ चौंतीस, और जब नए बन जाएंगे अठारह तो उसके बाद हो जाएगी सात सौ बावन। इस तरह इस सवाल के यदि सही जवाब की बात करें।
कि इसका सही जवाब क्या है, तो ऑप्शन बी 18 नगर नए नगर पंचायत इसका सही जवाब है। यानी यूपी सरकार 18 नगर पंचायत नए बनाने की योजना कर रही है। इस तरह बढ़ते हैं अगले खबर की तरफ। अगली खबर है, हाल ही में जारी हुए नीति आयोग के इनोवेशन इंडेक्स में उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? यहाँ यह सवाल भी पूछा जा सकता है उत्तर प्रदेश से संबंधित परीक्षाओं में कि इनोवेशन इंडेक्स 2021 किस संस्था ने जारी किया है, तो इंडियन इनोवेशन इंडेक्स जो है वह नीति आयोग जारी करता है। सवाल पूछा गया है किसके संदर्भ में, उत्तर प्रदेश के संदर्भ में, कि इसमें इसका कौन सा स्थान है। हमारे ऑप्शंस है पहला, तीसरा, पांचवा, सातवां। इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन डी सातवां, यानी उत्तर प्रदेश का इनोवेशन इंडेक्स में सातवां स्थान है। इस वर्ष उत्तर प्रदेश ने दो पायदान उछाल की है, क्योंकि पिछले वर्ष के इंडेक्स में यानी 2020 वाले इंडेक्स में इसका नौवां स्थान था। एक महत्वपूर्ण बात और है उत्तर प्रदेश के संदर्भ में कि इस बार के इंडेक्स में उत्तर प्रदेश ने पूरे राज्य में कितनी ज़्यादा अधिक सुलभता से आप वहां पर कार्य कर सकते हैं या अपने उद्योग आदि लगा सकते हैं इनोवेट इनोवेशन के साथ, इसमें पूरे देश में उत्तर प्रदेश का प्रथम स्थान आया है, यानी इस क्षेत्र में उसने बेहतर काम किया है। तो यदि इस इनोवेशन इंडेक्स की बात करें कि इनोवेशन इंडेक्स में किस राज्य ने पहला स्थान हासिल किया है, तो इसमें पहले स्थान पर कर्नाटक रहा है, जो लगातार तीनों बार ही पहले स्थान पर रहा है, यानी इस इंडेक्स को तीन बार जारी किया जा चुका है। यह इसका तीसरा संस्करण है जिसमें कर्नाटक पहले स्थान पर है, दूसरे स्थान पर तेलंगाना है और तीसरे स्थान पर इसमें हरियाणा है। इस इंडेक्स को जो राज्य है उसमें तीन श्रेणी में डिवाइड किया गया है राज्यों को। तो इस इंडेक्स में जो पहला पहली कैटेगरी थी जिसमें कर्नाटक पहले स्थान पर है, वह बड़े राज्यों या मेजर राज्यों की श्रेणी है। इसके अलावा दूसरी जो श्रेणी है वह पूर्वोत्तर राज्य और हिमालयन राज्यों की श्रेणी है और तीसरी यूटीस या केंद्र शासित प्रदेश से संबंधित श्रेणी है। यदि बड़े राज्यों या मेजर राज्यों की बात करें तो इसमें पहले स्थान पर कर्नाटक, दूसरे स्थान पर तेलंगाना और तीसरे स्थान पर हरियाणा है। जबकि वहीं यदि हम यूटीज की बात करें या केंद्र शासित प्रदेश की बात करें तो इसमें चंडीगढ़ पहले स्थान पर है। इसके अलावा यदि हम हिमालयी राज्यों और उत्तर पूर्वी राज्यों की जो श्रेणी है उसकी बात करें तो उसमें मणिपुर पहले स्थान पर है, जबकि दूसरे स्थान पर उत्तराखंड है। इस तरह इस सवाल का सही जवाब देखा जाए कि उत्तर प्रदेश का इस इनोवेशन इंडेक्स में कौन सा स्थान है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सातवां। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। अगली खबर है, देश में पहली बार ग्रामीण बैंकों को भी शेयर बाजार में सूचीबद्ध करने की तैयारी चल रही है। आपको बताना है इसमें राज्य के कितने बैंक शामिल हैं, क्योंकि देश में ऐसा पहली बार हो रहा है कि जो क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक है उन्हें कहां पर लिस्ट किया, किया जा रहा है, शेयर बाजार में। शेयर बाजार में उन्हें लिस्टेड किया जा रहा है। तो इसमें उत्तर प्रदेश के कितने क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक शामिल हैं? ऑप्शन है एक, दो, तीन या चार। इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी दो।
यानी उत्तर प्रदेश के इसमें दो क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक शामिल हैं। पूरे देश में तीन बैंकों को जिनकी आर्थिक स्थिति काफी मजबूत है उन्हें शेयर मार्केट में या शेयर बाजार में लिस्ट करने की तैयारी चल रही है। ऐसा क्यों किया जा रहा है? ताकि क्षेत्रीय बैंक जो हैं या क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक हैं उनका अर्थतंत्र मजबूत हो सके, क्योंकि जब उनके पास अर्थतंत्र बेहतर होगा तो वो और अधिक मात्रा में उस क्षेत्र के या ग्रामीण इलाके के जो सीमांत किसान हैं, कारीगर हैं, उन्हें ऋण आदि उपलब्ध कराने में उन्हें ज़्यादा सहूलियत महसूस होगी। इसके लिए इन्हें शेयर मार्केट मार्केट में लिस्टेड किया जा रहा है। तो उत्तर प्रदेश के इसमें कितने बैंक शामिल हैं? दो। यदि बात करें कि क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक क्या होते हैं, तो क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों का गठन आरबीआई एक्ट 1976 के तहत किया गया था और इन बैंकों के गठन का मुख्य उद्देश्य क्षेत्रीय या ग्रामीण इलाकों में वहां पर जो सीमांत किसान हैं, कारीगर हैं, उनको आसान किस्तों में ऋण उपलब्ध करवाना है। तो अभी कितने उत्तर प्रदेश के कितने बैंक शामिल हैं इस शेयर शेयर मार्केट में लिस्ट करने के लिए? ऑप्शन बी दो। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। अगली खबर है, राज्य में पहली बार global investors summit कब आयोजित की जाएगी? ऑप्शन है दिसंबर 2022, जनवरी 2023, मार्च 2023 या फिर अप्रैल 2023। इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी जनवरी 2023, यानी उत्तर प्रदेश में जल्दी ही global investors summit का आयोजन किया जाना है जो जनवरी 2023 में किया जाएगा। कहां पर किया जाएगा? क्योंकि ऐसा सवाल भी पूछा जा सकता है कि global investors summit का आयोजन उत्तर प्रदेश के किस जिले में या किस क्षेत्र में किया गया है, किस शहर में किया गया है। सही जवाब है इसका लखनऊ, यानी लखनऊ में global investors summit का आयोजन किया जाएगा, 2023 में किया जाएगा। इस समिट के आयोजन का मुख्य उद्देश्य है पूरे क्षेत्र में या उत्तर प्रदेश में लगभग 10 लाख करोड़ के निवेश को प्रोत्साहित करना या 10 लाख करोड़ तक के निवेश को उत्तर प्रदेश में लाना इसका मुख्य उद्देश्य है। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी जनवरी 2023। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। हमारी अगली खबर है, हाल ही में राज्य के किस जिले के रोहित यादव ने अमेरिका में हो रही वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप के फाइनल में क्वालिफाई कर लिया है? सवाल क्या पूछा गया है? अमेरिका में हो रही वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप, इसके फाइनल में इन्होंने जाने के लिए क्वालिफाई कर लिया है। वे उत्तर प्रदेश के किस जिले से संबंधित है? ऑप्शन है गाजियाबाद, अलीगढ़, आगरा या जौनपुर। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी जौनपुर, यानी जौनपुर के रहने वाले रोहित यादव ने अमेरिका में होने वाली वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप के लिए फाइनल में जाने के लिए क्वालिफाई कर लिया है। इसमें नीरज चोपड़ा चोपड़ा जी ने भी पार्टिसिपेट किया है। इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी जौनपुर। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। अगली खबर है, राज्य में जल संचयन और संवर्धन इस अभियान में कौन सा जिला टॉप पर रहा है? ऑप्शंस क्या है? महोबा, हमीरपुर, बांदा या इटावा। इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी बांदा, यानी राज्य में अभी 16 से 22 जुलाई के बीच भूजल सप्ताह मनाया गया है।
भूजल सप्ताह को मनाने का मुख्य उद्देश्य उत्तर प्रदेश के विभिन्न जिलों में भूजल स्तर को बेहतर बनाना, उसके जल स्तर को बढ़ाना तथा जल के लेवल को एक स्वच्छ जल के रूप में बनाए रखने के लिए पूरे जो प्रदेश है उसमें जल संचयन और संवर्धन अभियान चला था, जिसमें उत्तर प्रदेश के बांदा जिले ने टॉप किया है। इनके जो डीएम हैं, बांदा जिले के जो डीएम हैं, उन्होंने इस पूरे क्षेत्र में तालाबों की साफ सफाई करवाई है, जलकुंभी को वहां से हटवाया है और साफ सफाई के दौरान ही यह पाया गया है कि इसके बाद वहां पर जो सूखा है उसकी मात्रा कम हो गई है, यानी जल स्तर को काफी लंबे समय तक सुनिश्चित करने में इस जिले ने काफी कामयाबी हासिल की है। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी बांदा, यानी बांदा ने जल संचयन और संवर्धन अभियान में पूरे प्रदेश में टॉप किया है। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। अगली खबर है, राज्य में दो दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय वैश्य महासम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है? ऑप्शन है मथुरा, बरेली, आगरा या वाराणसी। तो अभी हाल ही में राज्य में अंतर्राष्ट्रीय वैश्य महासम्मेलन का नौवां स्थापना दिवस मनाया गया है और इसी स्थापना दिवस के उपलक्ष्य पर इसका जो महासम्मेलन है वह उत्तर प्रदेश के मथुरा में किया गया है, यानी ऑप्शन ए इसका सही जवाब हो जाएगा। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। अगली खबर है, राज्य में सेंट्रल एक्टिविटी हब के लिए कहां पर convention center बनाया जाएगा? किस चीज का निर्माण किया जा रहा है? सेंट्रल एक्टिविटी हब के लिए एक convention center का निर्माण। तो ऑप्शंस हैं झांसी, आगरा, Kanpur या नोएडा, यानी इसका निर्माण कहाँ किया जाएगा? सही जवाब होगा ऑप्शन सी, यानी Kanpur में सेंट्रल एक्टिविटी हब के लिए एक convention center बनाने की यहाँ पर तैयारी चल रही है। यदि पूछा जाए किस convention center को किस आकार में बनाया जाएगा, तो इसे कमल के फूल की आकृति में, आकृति के रूप में इसे बनाया जाएगा। लगभग 25% इसका निर्माण पूरा हो चुका है। यदि लागत पूछी जाती है तो 80 करोड़ लागत इसको पूरे, इस पूरे सेंटर को बनाने में आ रही है। यदि बात करें कि इसकी, इसका निर्माण क्यों किया जा रहा है, तो इस पूरे क्षेत्र में कला, संस्कृति, उद्योग, कला, संस्कृति, उद्योग तथा पर्यटन आदि को बढ़ावा देने के लिए इसमें इस convention center, सेंटर को बनाया जा रहा है। तो उत्तर प्रदेश में कहाँ बनाया जा रहा है? ऑप्शन सी Kanpur में। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। अगली खबर है, राज्य के किस जिले में अटाला मस्जिद स्थित है? ऑप्शन है सुल्तानपुर, जौनपुर, गाजीपुर, चंदौली। सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी जौनपुर, यानी उत्तर प्रदेश के जौनपुर में अटाला मस्जिद स्थित है। यदि बात करें कि इसके निर्माण कार्य को किसने पूरा किया है, तो 1408 ईस्वी में इब्राहिम शाह तुर्की ने इस मस्जिद, मस्जिद को कहां पर निर्माण करवाया था? इसका जौनपुर में। यदि ये पूछा जाए कि इस मस्जिद के निर्माण को किसने शुरू किया था, तो 1393 ईस्वी में फिरोज शाह ने इसके निर्माण को शुरू किया था। तो यदि पूछा जाता है कि यह मस्जिद कहाँ पर है, अटाला मस्जिद, तो ऑप्शन बी जौनपुर इसका सही जवाब होगा। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। अगली खबर है, हाल ही में Modi@20 Dreams Meet Delivery, यह एक किताब का नाम है कि Modi@20 Dreams Meet Delivery किताब पर लखनऊ से कार्यक्रम की शुरुआत की गई है।
इस किताब की प्रस्तावना किसने लिखी है? यह किताब काफ़ी महत्वपूर्ण मानी जा रही है क्योंकि इसमें देश में विभिन्न राजनीतिज्ञों, विभिन्न क्षेत्रों के अपने अपने पारंगत लोगों ने इस किताब में कुछ ना कुछ लिखा है। तो सवाल क्या पूछा गया है कि Modi@20 Dreams Meet Delivery इस किताब की प्रस्तावना को किसने लिखा है? ऑप्शन है अमित शाह, अजीत डोभाल, लता मंगेशकर या अरविंद पनगढ़िया। इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी, लता मंगेशकर। यानी लता मंगेशकर ने इस किताब की प्रस्तावना को लिखा है। यह किताब है क्या? इस किताब में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जो 20 सियासत वर्ष रहे हैं, जिसमें उन्होंने देश में और गुजरात में अपने पूरे कार्यकाल को कंप्लीट किया है मुख्यमंत्री के रूप में और भारत में प्रधानमंत्री के रूप में, तो उनसे क्या कुछ सीख ली जा सकती है, जनमानस को उनसे क्या सीखना चाहिए, इसके लिए इस किताब को लिखा गया है। इस किताब में विभिन्न क्षेत्रों में विभिन्न लोगों ने अपने अपने विचार व्यक्त किए हैं कि किसने कि-, उनसे क्या सीखा है, जिस-, जिसमें अजीत डोभाल ने सुरक्षा क्षेत्र में अपने विचार दिए हैं, वहीं अरविंद पनगढ़िया जी ने अर्थशास्त्र से संबंधित अपने विचार इसमें दिए हैं और, अ, अमित शाह जी ने इसमें राजनीति से उन्होंने क्या सीखा है, राजनीति के लिए उन्होंने नरेंद्र मोदी जी से क्या सीखा है, इस पर उन्होंने पूरी चर्चा की है। तो प्रस्तावना की बात करें कि इस किताब की प्रस्तावना किसने लिखी है, तो ऑप्शन सी लता मंगेशकर इसका सही जवाब हो जाएगा। इस सवाल के साथ हमारे आज के सेशन को विराम देते हैं। मिलते हैं कुछ नए सवालों के साथ, तब तक पढ़ते रहिए, रिवीजन करते रहिए। शुक्रिया।